Hey everyone, welcome back to my YouTube channel. दोस्तों, अक्सर हमारे घरों में रात को चावल बच जाते हैं। अब ये बासी चावल you know कई लोग तो बड़े मज़े से खाते हैं, उनको फ्राई करके दोबारा से या फिर उनके पराठे बनाकर कई लोग कई चीज़ें you know बनाते हैं बासी चावल की और मज़े से खाते हैं। और कई लोग समझते हैं कि ये अनहेल्दी होते हैं, इन्हें नहीं खाना चाहिए, इसलिए वो डस्टबिन में फेंक देते हैं। तो आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ कि बासी चावल खाना सच में फ़ायदेमंद है या नुकसानमंद है आपकी सेहत के लिए, या फिर आप इसे खाएं या ना खाएं। चलिए शेयर करती हूँ पूरी इन्फॉर्मेशन आपके साथ। वेल, अगर बात करें कि बासी चावल खाने चाहिए या नहीं खाने चाहिए, तो मैं सजेस्ट करूँगी कि आप बासी चावल खा सकते हो। इसके फ़ायदे ही आपको मिलेंगे, नुकसान नहीं मिलेंगे। क्या फ़ायदे मिलेंगे? एक तो अगर आपके मुंह में अल्सर है या फिर पेट में अल्सर है तो आप बासी चावल ज़रूर ज़रूर खाइए। या फिर आपके शरीर में अगर पित्त ज़्यादा बनता है, बहुत बॉडी हीटिंग की प्रॉब्लम है, तो बासी चावल खाइए। बासी चावल आपके शरीर को ठंडक देते हैं, जिससे कि अल्सर और पित्त की प्रॉब्लम जो है वो ख़त्म हो जाती है। अगर आपको पित्त या फिर बॉडी हीटिंग की प्रॉब्लम है तो बासी चावल आप खा सकते हैं। सेकंड मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग जो है वो ये है कि कई लोग चावल इसलिए नहीं खाते क्योंकि चावल खाने से मोटे हो जाते हैं। वेल, मैं आपको बता दूं, अगर आप रात के बने हुए चावल सुबह खाते हैं तो ये चावल आपको मोटे बिल्कुल नहीं होने देंगे, because बासी चावल जो हैं वो 60% कैलोरीज अपनी खो देते हैं। तो बासी चावल खाएंगे तो मोटे नहीं होंगे क्योंकि कैलोरी कंटेंट उसका ऑलरेडी कम हो चुका होता है बासी होने के बाद। तो अगर आप मोटापे की चिंता किए बिना चावल खाना चाहते हो, चावल टेस्टी रखते हैं, छोड़े नहीं जाते हैं, तो बासी चावल खाइए। कई लोग टी, कॉफ़ी और स्मोकिंग की लत को छोड़ना तो चाहते हैं लेकिन उनसे वो छूट नहीं पाती है। तो अगर आप भी इसी प्रॉब्लम से जूझ रहे हैं तो आप क्या करो, बासी चावल खाओ उस टाइम पर जब आप चाय या कॉफ़ी पीते हो। चावल को थोड़ा सा हींग और जीरे का तड़का लगाकर थोड़ा फ्राई कर लें और फिर खाएं। इससे जो आपकी तलब है चाय या कॉफ़ी पीने की वो शांत हो जाएगी और आपको क्रेविंग नहीं होगी टी कॉफ़ी की। टी कॉफ़ी ना पीने पर जो आपको सिर दर्द होता है you know या फिर you know आप परेशान होते हो कि मुझे चाय पीनी है, चाय पीनी है, वो वाली हालत आपकी नहीं होगी। आप उस टाइम पर थोड़े से बासी चावल अगर खा लोगे तो। फोर्थ पॉइंट जो है वो है बीपी को सुधारते हैं बासी चावल। अगर आपका बीपी हाई रहता है, बीपी की दवाई आप ले रहे हो, तो सुबह नाश्ते में रात के बने हुए थोड़े से चावलों में you know बहुत सारी सब्जियां या फिर स्प्राउट्स मिला करके खाएं, इससे आपका बीपी कंट्रोल में रहेगा। इसके अलावा कुछ और हैक्स भी हैं बासी चावलों के। बासी चावलों को आप एज अ ब्यूटी रेसिपी या एज अ ब्यूटी कंपोनेंट भी यूज़ कर सकते हो। आप बासी चावल नमक वाले हो या फीके हो, जो भी हैं आपके पास, उनको लीजिए और उनको मिक्सी में ग्राइंड कर लीजिए। उसमें थोड़ा सा चंदन पाउडर या थोड़ा सा एलोवेरा जेल मिला करके आप बहुत अच्छा फेस पैक बना सकते हो। ये पैक आपकी स्किन को टाइटन करेगा, आपका रंग गोरा करेगा। बासी चावल के ऊपर मैंने एक फेशियल का वीडियो भी बनाया हुआ है कि किस तरीके से आप फेशियल कर सकते हो, आप चाहो तो वो वीडियो देख सकते हो। इसके अलावा आपके बालों की हेल्थ को भी सुधारते हैं बासी चावल। याद रखिएगा, जब आप रात के बने हुए राइस यूज़ कर रहे हैं तो आठ से दस घंटे के बीच में ही आपको यूज़ कर लेने हैं, उससे ज़्यादा पुराने नहीं होने चाहिए चावल, क्योंकि उससे फिर आपको गैस्ट्रिक प्रॉब्लम हो सकती है। मतलब रात को आपने अगर आठ नौ बजे बनाए हैं तो सुबह आठ नौ बजे तक आप उनको यूज़ कर सकते हो। तो आई होप मैंने आपके सारे भ्रम, सारे संशय दूर कर दिए होंगे कि बासी चावल खाने चाहिए या नहीं खाने चाहिए। एंड इनको आप यूज़ कर सकते हो बड़े ही डिफरेंट तरीकों से। आप बासी चावल से इडली बना सकते हो, बासी चावल से नो उनको फ्राई करके खा सकते हो, या फिर आप फेस पैक बना सकते हो, या फिर आप पराठा बनाओगे राइस का, वो भी बहुत टेस्टी बनता है। तो कई सारी रेसिपीज़ हैं जिनको आप ट्राई कर सकते हो, लेकिन यस आप खा सकते हो बासी चावल। ऐसा नहीं है कि आपको फेंक देने हैं या फिर इससे आपका पाचन तंत्र खराब हो जाएगा, आपको एसिडिटी की प्रॉब्लम होगी, ऐसा नहीं है बिल्कुल भी। आप इजीली खाइए। तो इस तरीके से आप बासी राइस खा सकते हो, हेल्दी रह सकते हो। कैसा लगा ये वीडियो ज़रूर कमेंट करके मुझे बताइएगा। नीचे लाइक का थम्स अप का बटन है उसे दबाना बिल्कुल मत भूलना, और इस वीडियो को शेयर करो अपने फ्रेंड्स के साथ, because sharing is caring. And अगर पहली बार मेरे चैनल पर आए हो तो सब्सक्राइब किए बिना नहीं जाने दूंगी। सब्सक्राइब का बटन है नीचे रेड कलर का, उसे ग्रे कर दीजिए दबा करके, और बेल आइकन को भी ज़रूर दबाइएगा, इससे आपको मिल जाएंगे नोटिफिकेशंस जब भी मैं कोई नया वीडियो अपने चैनल पर अपलोड करूंगी। तो आज के लिए इतना ही, फिर मिलूंगी आपसे एक अच्छे से हेल्थ टिप या फिर ब्यूटी वीडियो के साथ। तब तक के लिए take good care of yourself, stay healthy, stay happy, stay beautiful. Bye bye.